नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है सुशांत सिंह राजपूत केस में, वो ये है कि रिया चक्रवर्ती अब NCB के सामने बिलबिलाने लग गई है। रिया चक्रवर्ती ने अपना मुंह खोलना शुरू कर दिया है और रिया चक्रवर्ती को ये भी पता चल चुका है कि सुशांत सिंह राजपूत केस में अब वो बचने वाली नहीं है और इसी वजह से रिया चक्रवर्ती ने दोस्तों सुशांत सिंह राजपूत केस में कुछ बड़े खुलासे कर दिए हैं, जिसके बारे में मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ, आपको बता दें सुशांत सिंह राजपूत केस में रिया चक्रवर्ती पर बहुत ज़्यादा शक किया जा रहा था। कहा जा रहा था कि रिया चक्रवर्ती सुशांत सिंह राजपूत केस में चाहती नहीं है कि इंसाफ मिले सुशांत को। और तो और NCB की टीम ने भी साफ कर दिया है कि रिया चक्रवर्ती ने सुशांत केस में बहुत सारी बातें छुपा रखी हैं और इन बातों को अब रिया चक्रवर्ती को सामने आकर के बताना ही होगा। जिसके बाद रिया चक्रवर्ती के होश उड़े हुए हैं और रिया चक्रवर्ती दोस्तों NCB के दफ्तर पहुंच रही है, जहां पर रिया चक्रवर्ती को दर दर की ठोकरें भी खानी पड़ रही हैं। लेकिन आपको बता दें ये माजरा यहीं पर ही रुकने वाला नहीं है और रिया चक्रवर्ती पर NCB ने एक बार फिर से कुछ गंभीर आरोप लगाए हैं, जिसमें NCB का कहना है कि रिया चक्रवर्ती ने सुशांत सिंह राजपूत को ख़त्म करने के लिए और सुशांत सिंह राजपूत को ड्रग्स देने के लिए एक षड्यंत्र रचा था। रिया चक्रवर्ती सुशांत सिंह राजपूत के लिए ड्रग्स मंगाया करती थी, ये NCB की टीम के द्वारा किया गया खुलासा है। इसका मतलब ये है कि अब रिया चक्रवर्ती को बताना ही होगा कि रिया ने सुशांत सिंह राजपूत के लिए ड्रग्स क्यों, किससे और किस वजह से मंगाया। ये सारी खुलासे अब रिया चक्रवर्ती को करना होगा NCB के दफ्तर पहुंचकर, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत का केस एक बार फिर से खुल चुका है और रिया चक्रवर्ती एक बार फिर से सबके सामने आ चुकी है और रिया चक्रवर्ती को सबकी सच्चाई बतानी ही होगी कि उसने सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या-क्या किया था। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।